इस वक्त की बड़ी खबर के साथ शुरुआत करेंगे किसान आंदोलन से जुड़ी ये बड़ी खबर है जहाँ पर चन्डीगड में देगरात केंद्र सरकार और किसानों के बीट चौथे दौर की बातचीत हुई और ये बातचीत काफी साकरात्मक महौर में हुई सरकार की तरफ से किसानों को कुछ प्रस्ताव दिये गए जिसमें कुछ उपज के लिए MSP पर 5 सार की गैरंटी दी गई है सरकार की तरफ से मिले सुझावों पर किसान चर्चा कर आज सरकार को अपना जवाब देंगे किसानों की तरफ से भी कुछ सकरात्मक सुझाव सरकार को दिये गए हैं चंडीगड में ये बैटक होई कुछ फस्लों की MSP पर गैरंटी का प्रस्ताब जो है वो रखा गया किसांद संगेटनाओं के प्रतिनिदियों के साथ बहुत ही अच्छे वातावरन में एक सकारात्मक चर्चा लंबी चर्चा हुई है माने प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी सदैव भारत के किसानों की चिंता करते हैं पाथ साल के लिए एक कॉंट्रैक्ट करके NCCF और नफरेट गैरंटी करेगा कि अगले पाथ साल तक जो भी क्रॉप डाइवर्सिपाई करके ये चार प्रोडक्स बनाएगा चार उत्पादन खेती के करेगा उसको ये संस्ताएं MSP पर खरीदेगी कोई क्वांटिटी की लिमिट नहीं होगी किसान संगटों ने बताया कि वो यहाँ पर इसमें निर्ने लेने के बदले कि कल सुबह तक हमें अपना निर्ने बताएंगे मेरा विश्वास है जिस अच्छे वातावरन में आज की चर्चा हुई है उस वातावरन में दोनों पर सकारात्मक सोच के साथ पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आगे बढ़ेंगे हम अमरोज करेंगे कि माने किसान इसको कॉल आफ करें किसान संगटों की चार घंटे से जादा चंडीगर में मिटिंग हुई पोजिटी महौल में ये मिटिंग जो है वो बताई जा रही है अब केंदर सरकार की तरफ से एक परपोजल किसान यूनियन को दिया गया है कि जो डाले हैं कोटन है उस पर भी पूरी MSP जो है वो किसानों को दी जाएगी और पूरी फसल जो है पांच साल तक केंदर की एजंसिय उठाएंगी इस पर फैसले के लिए अब किसानों ने दो दिन का समय मागा है दो दिन बाद केंदर के सामने केंदर का जो परपोजल आया है उसके बारे में किसान जानकारी केंदर से संची करेंगे तो चौते दोर की बादचीत कहीं न कहीं सकारात्मा के रूप लेती हुई नजर आ रहे किसान इस पर विचार विमर्श कर रहे है लगातार मेरे से होगी मानव शंबू बॉर्डर से बने हुए मानव जरा आसान शब्दों में दर्शकों के लिए बताईए कि आकर ये जो बैठक थी इसमें क्या बादचीत हुई और आकर सरकार की तरफ से वो कौन सा प्रस्ताव दिया गया है जिसको लेकर किसान कैना का या पॉजिटिव रुक अपना रखे है बिल्कुल देखिए CACP एक आपका आयोग है उसके तहत कुछ MSP 23 फसलों पर सरकार टै करती है हर 6 महिने में ये रेट रिवाइज होते हैं लेकिन कल जो चौती बैट रखती जहांपर 14 किसान केंदर के तीन मंतरी और पंजाब के मुक्य मंतरी पंजाब की क्रिशी मंतरी उस बैटे को मौझू से वहाँ पर सरकार की तरफ से एक प्रस्ताव किसानों के सामने ये रखा गया कि अगर आप दलहन यानि दालें कपास यानि कॉटन और इसके लाबा आप ऐसी चीजों को उप जाएंगे और ऐसी फसलें आप करेंगे तो आपको सरकार पांट साल के लिए आपके जो नैफेड है या सीसीपी है कॉर्टन कार्परेशन ओप इंडिया उसके तैज पांट साल का कॉंट्रेक्ट होगा और ये देश भर में ये लागू होगा कॉंट्रेक्ट और इससे बहुत ज्यादा किसानों को फायदा मिलेगा इसके साथ अभी पंजाब में होता क्या है कि पंजाब की किसान ज्यादा तर गेहूं और धान की बुवाई करते हैं अगर एक तरीके से डाइवर्सिटिशन होगा फसलों में तो कहीना कहीं दूसरी फसलों की उपजभी होगी ताकि बाकी जो एक तरीके से किसान अभी गेहूं और धान पर हो जाते हैं तो कहीना की सरकार की कोशिश यह है कि प्रस्ताव किसानों के सामने अब रख दिया है किसान यह कह रहे हैं कि हम MSP गारंटी कानून चाहते हैं जिससे कि पूरे देश के किसानों को जलाव हो और बाकी अन्री फसलों पर भी गारंटी के तैट एक मूली तैय हो जाए MSP को अगर आप समझयें तो होता यह है कि इसमें तीन चरन होते हैं पहले चरन में यह होता है कि जितनी आपकी लागात है अतना ही इसी आदार पर आपकी खरीद होती है दूसरा होता है कि आपके जितनी लागत हुई उसके लाबा जो मजदूरी खुद किसान ने अपनी जमीन पर की उसकी लागत निकालती है किसान को एक तरीके तो मुनाफ़ा दिया जाए और तीतरा होता है जिसकी मांग जिसको लेकर आंदोलन हो रहा है सीटू प्लस 50 परसेंट जिसकी सिफारिश एमस स्वामियातन आयोग ने भी की ती उसमें यह था कि सरकार का जो खरीद करेगी उसमें फसल का करीब 50 परसेंट अत्रिक मुनाफ़ा किसान को होना चाहिए उसमें किसान की खुद की जमीन पर एक तरीके से उसका किराया है वो भी उसमें शामिल किया जाए तो इस तरीके की मांगती इसको सरकार ने यह कहा कि इससे बहुत ज्यादा बोज हमारे उपर पढ़ जाएगा तो फिल पज़े सुब 21 फरवरी को दिल्ली कूच करेंगे जिसके लिए पहले से यापर किसान शंबू बोटर पर बैटे हुए अगर यह बात सरकार और किसानों की भी नहीं बनती है तो उस प्रपोजल में ये बात कही गई है कि दालों मक्का और तपास इन सभी फसलों का पूरे देश के अंदर जितना भी उत्पादन होता है है ये के अंदर की दो जंस्यों के दोवारा इनकी पूरी की पूरीवस्ते एममेसपी जो त्यकित जायेगी उसके उपर खरीदी की जाएगी और उन्हीं ही वे जोड़ों जन सीच हैं के इंदर की उनी यह के दोवारा हमारे साथलम्यक्तFr Young Kyle लिखा जाएगा और जो मंत्री महदने आपको बोल के भी परस्ताब दिया है यह परस्ताब ला रहे हैं यह एक बात यह आई है तो उसके उपर हम लोग अपने फॉर्मों में विचार विमर्च करेंगे और जो माहिर हैं उसके भी राये लेंगे जो पर पोजल वो आई है वो देश हित्में किसान मेज़ूर के हित्में फेटी सव tutto में हित्में क्या सही है क्या गलत है उसके उपर निर्नारा अगा रहे या तो अकल सुबह होगा या शाम krita परसो सुब्हा सब बाते हो जैंगी प्रफे दौर कि ये बात्चीत सुख़द जरूर रही है क्योंकि यहां किसान ये कहते हुए नजरा हैं कि अगर सरकार हमारी बात सुन रही है तो हमें भी उनकी बात सुननी पड़ेगी लेकिन आंदोलन को लेकर क्या हुआ सरकार की तरफ से आंदोलन खत्म करने की अपील की ंदेश क इस पर क्या कह रहें कि अगर कुछे लिएं किंगरा इप करीब चार दिन के अपज्शान की तुंसानों की तरफ से यहां पर शंभूबडर पर क्या किया गया कि अपने जितने विग्जंगता हैं जितने विकिसान उनको यह कह लएक्या की यहां को पुल्श के साथ नहीं करनी है आपको सयम बदाखनां क्योंकि आपकी बात्षीट सर्कार मैं ही तो प्रस्थ कानवनने की ती ती नहीं हुई अंकी भी स्रकार 12 मैं से आट में उनकी मान नहीं है और जब रात को बैटाक हुई जब किसान निता वहां से बाहर निकले तो उनकी चेहरे पर एक तरीके से एक पॉजिस्टिव हमको साइन देखने को जरूर मिला है हलांकि वो लोग यह कह रहे है कि अगर हमको प्रस्ताव माने ने लाइक होता तो हम कल रात को ही बैटक के बाल सरकार को वहां कर देते लेकिन फिर भी क्य झाल झाल 2भ क्वड़ Two-tन वहां कर देते लेकिनी देखने बाल भी को बशिए भी मुझ कर दिर को बढ़ एक रσαसे लेकिन